हेलो ऑल, आज हम लोग देखने वाले हैं After Effects में कैसे हम लोग ट्रैक करते हैं। तो बेसिकली Tracking दो टाइप्स का हम लोग करते हैं, जैसे 2D Tracking और कैमरा Tracking और 3D Tracking. 2D Tracking and 3D Tracking. 2D Tracking में बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे सिंगल पॉइंट मतलब 1 point tracking, 2 point, 4 point use करके planar tracking, multi tracking, multi point tracking. तो ये सारे Tracking का टाइप्स होता है जो 2D Tracking के अंदर आता है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं 2D Tracking के अंदर कैसे 1 पॉइंट Tracking मतलब सिंगल पॉइंट Tracking काम करते हैं। तो ये जस्ट एक फुटेज है जिसको मैं प्ले कर रहा हूँ। इस फुटेज में ये हो रहा है कि जो शीप है इसका मूवमेंट हो रहा है, मतलब जो शीप है ये पोजीशन बेसिकली चेंज कर रहा है। तो जब किसी चीज़ का पोजीशन चेंज हो रहा है तो हम लोग इजीली 1 पॉइंट Tracking उसको कर सकते हैं। डिपेंड्स अपॉन फुटेज का मोशन कैसे है। तो यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं कि बेसिकली जो पोजीशन है वो मूव कर रहा है। You can see मैं इसको अगर प्ले करूँगा तो पोजीशन मूव कर रहा है। तो इस जगह पे हम लोग इसमें 1 पॉइंट Tracking का यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली कैसे हम लोग इसको यहाँ पे करेंगे 1 पॉइंट Tracking, वही देखेंगे। सो, जो लेयर है इसको हम लोगों ने कर दिया डुप्लीकेट, कंट्रोल डी इसका शॉर्टकट है। अब Tracking करने के लिए हम लोगों को यहाँ पे चाहिए एक Tracking पॉइंट। तो Tracking पॉइंट कहाँ से मिलेगा? Tracking पॉइंट मिलता है ट्रैकर से। विंडोज़ में जाएंगे एंड नीचे मिलता है ट्रैकर, जो यहाँ पे मेरा ऑन है। अगर ऑफ होता है तो यहाँ पे क्लिक करके हम लोग इसको ऑन करेंगे। राइट साइड में आता है ट्रैकर, तो just click on the tracker tab. Tracker tab में जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिल जाएगा, track camera, track motion, warp stabilizer, stabilizer motion. तो बेसिकली जो हम लोग 1 पॉइंट Tracking मतलब जो 2D Tracking use करते हैं, 1 point, 3 point, 4 point, 2 point, ये सब के, तो ये सब में हम लोग ट्रैक मोशन यूज़ करने वाले हैं। ट्रैक मोशन ये 2D Tracking का जितना भी टाइप्स होता है वो इसके अंदर आ जाता है। तो just click on the track motion. जैसे ही हम लोग यहाँ पे ट्रैक मोशन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर जूम करेंगे यहाँ पे ये ट्रैक पॉइंट 1 आ जाता है एंड जो हम लोगों का फुटेज है वो कंपोजिशन से ऑटोमेटिक लेयर में शिफ्ट हो चुका है।
जो भी Tracking का काम होता है वो लेयर पैनल पे यहाँ पे होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जूम करेंगे एंड एक हम लोग एक कॉन्ट्रास्टिंग पॉइंट देखेंगे जिसमें हम लोग ये जो ट्रैक पॉइंट है वहाँ पे उसको हम लोग सेट करेंगे। तो सपोज अगर हम लोग इस पॉइंट को या ये पॉइंट को एज ए चूज करते हैं तो हम लोग जूम करेंगे एंड जस्ट क्लिक, यहाँ पे जो गैप है, ये जो बिग बॉक्स है, यहाँ पे हम लोगों ने क्लिक किया एंड क्लिक करके ड्रैग करके मैं इस जगह पे इसको सेट करूंगा जिस जगह पे चाहिए। अगर आपको इस जगह पे इसका ट्रैक लेना है तो हम लोग बेसिकली इसमें क्लिक करेंगे। ट्रैक बेसिकली हम लोग इसलिए करते हैं कि हम लोग फुटेज का जो भी इंफॉर्मेशन है उसको हम लोग एक्सट्रैक्ट कर पाएँ, फुटेज का जो भी इंफॉर्मेशन है वो हम लोग कैप्चर कर पाएंगे ट्रैक से कि फुटेज का मोशन है, रोटेशन, स्केल क्या है। तो हम लोग इसमें एज एग्जांपल यहाँ पे हम लोगों ने क्लिक करेंगे, सो क्लिक एंड ड्रैग, तो यहाँ पे ये सेट हो गया, मतलब हम लोग इस पॉइंट को ट्रैक करना चाहते हैं। जो बिग बॉक्स है, जो बड़ा बॉक्स है, इसको सर्च रीजन बोलते हैं, जो छोटा बॉक्स है इसको हम लोग बोलते हैं पैटर्न या फीचर रीजन, और इसको बोलते हैं अटैचमेंट पॉइंट। तो हम लोग अकॉर्डिंग टू अस हम लोग क्या करेंगे, इसको सर्च एरिया को थोड़ा बड़ा कर सकते हैं ताकि जो पैटर्न है वो इस रीजन के अंदर, इस सर्च एरिया के अंदर, इतना ही सर्च एरिया के अंदर ये सर्च होगा। और इसको हम लोग और भी थोड़ा बड़ा कर सकते हैं फीचर एरिया को या पैटर्न एरिया को, and this is the attachment point. हम लोग क्या करेंगे, अभी इसको ट्रैक करेंगे। ट्रैक हम लोग कोई भी फ्रेम से शुरू कर सकते हैं, फर्स्ट फ्रेम से, मिडिल फ्रेम से या लास्ट फ्रेम से, जिसमें हम लोगों का जो जिस पैटर्न को हम लोग ट्रैक करने जा रहे हैं वो जहाँ जहाँ जिस फ्रेम से वो प्रॉपरली विजिबल होगा वहाँ से ही हम लोग इसको ट्रैक स्टार्ट करेंगे। तो इस दिस फुटेज में हम लोगों का जो फर्स्ट फ्रेम है वहाँ से ये प्रॉपरली विजिबल हो रहा है, तो हम लोग यहाँ से इसको शुरू करने वाले हैं। तो हम लोग इसको यहाँ पे सेट किया, मैं इसको और थोड़ा बड़ा करता हूँ। बड़ा करने के बाद एक चीज़ नोटिस करना, अगर जितना सर्च एरिया बड़ा होगा उतना ही Tracking करने पे टाइम लगेगा, मतलब ये सर्च उतना ही करेगा, तो एक एक फ्रेम ये सर्च करते रहेगा इतने सर्च एरिया के अंदर, तो इसमें ना टाइम ज़्यादा रहता है। So depending upon the footage इसको करना है कि हम लोग इसको कैसे रखेंगे। तो आफ्टर that ये सेट करने के बाद हम लोग यहाँ पे कुछ ऑप्शन होता है एनालाइज में, जो ये होता है फॉरवर्ड ट्रैक, मतलब क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक ट्रैक होता रहेगा। ये बैकवर्ड, अगर हम लोग लास्ट फ्रेम से स्टार्ट करेंगे तो ये बैकवर्ड ट्रैक होगा, तो ऑटोमेटिक ये बैक से चालू होकर शुरू तक रहेगा। ये एक एक फ्रेम है फॉरवर्ड, ये एक एक फ्रेम बैकवर्ड, अगर क्लिक क्लिक करके एक एक फ्रेम करना है तो हम लोग कर सकते हैं इसको। यहाँ पे मोशन सेट्स 1Pointtracking, तो हम लोग वन पॉइंट ट्रैकर यूज करते हैं। तो यहाँ पे सोर्स क्या बता रहा है कि two D tracking 1pointtracking use हो रहा है। करंट ट्रैक ट्रैक 1 है, मतलब हम लोग एक ही पॉइंट लिया है इसलिए ट्रैक 1 दिखा रहा है। नीचे Track Types है, ये ट्रांसफॉर्म है, ट्रांसफॉर्म मतलब पोजीशन शिफ्ट हो रहा है, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे After Effects ने ट्रांसफॉर्म ले लिया है। अगर हम लोग इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टेबलाइज होगा। अगर स्टेबलाइज करना है फुटेज स्टेबलाइज हम लोग अगर यूज करेंगे जब कोई शेकी मोशन शेकी फुटेज होगा। पैरेलल कॉर्नर पिन है, अगर कॉर्नर पिन का रिलेटेड कुछ काम कर रहे हैं तो हम लोग पर्सपेक्टिव पैरेलल पे काम करेंगे। तो ये होता है कुछ ऑप्शंस। तो हम लोग इसमें ट्रांसफॉर्म पे ही रहेंगे और कुछ यहाँ पे चेंज नहीं करेंगे। अगर हम लोगों को और भी टू पॉइंट, हम लोगों को फोर पॉइंट, ये सब अगर हम लोग बाद में देखेंगे, अगर उसमें जाना चाहते हैं तो यहाँ पे रोटेशन स्केल है, मतलब डिपेंडिंग अपॉन द फुटेज का मोशन कैसे है। तो फुटेज में यहाँ पे पोजीशन चेंज हो रहा है, पोजीशन शिफ्ट हो रहा है शिप का, तो यहाँ पे डायरेक्टली ऑटोमेटिकली ट्रैक वन मतलब पोजीशन पे ही ये काम करेगा। अगर हम लोग रोटेशन एंड स्केल को ऑन करेंगे तो और एक पॉइंट यहाँ पे ऐड हो जाएगा, तो वो टू पॉइंट फोर पॉइंट उस टाइम पे ये काम पे आएगा। तो अभी हम लोग देखेंगे वन पॉइंट, तो यहाँ पे कोई भी चेंजेस करेंगे नहीं, पोजीशन ऑन होगा बिकॉज ये पोजीशन शिफ्ट हो रहा है, तो हम लोग वन पॉइंट ही यूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होता है ऑप्शंस करके, सो अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन होता है ट्रैक का नेम, तो ये इसका नाम जो है ये ट्रैकर वन है। हम लोग इसका नाम चेंज भी कर सकते हैं अगर हम लोग चाहते हैं। आ, इस Tracking के लिए जो प्लगइन यूज होता है वो एडोब का ही इनबिल्ट होता है, इसका नाम है बिल्ट इन, इनबिल्ट प्लगइन है। चैनल्स, कौन से चैनल पे ट्रैक होता है, तो बेसिकली लुमिनेंस चैनल पे ही ट्रैक होता है, but depends upon the footage and quality. अगर हम लोग चाहते हैं तो इसको आरजीबी चैनल पे या सैचुरेशन चैनल पे भी हम लोग ट्रैक कर सकते हैं। कुछ यहाँ पे ऑप्शन होता है जो वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे एनहांस बिफोर मैच, तो इसको हम लोग ऑन कर सकते हैं। बेसिकली uh, ये अच्छा आउटपुट देता है, इसलिए अगर फुटेज के अंदर कुछ ग्रेन है या फुटेज के अंदर नॉइज है या कुछ फ्लिकरिंग हो रहा है, लाइटिंग का इशू है, तो ये बैकग्राउंड पे कैलकुलेट करते हैं एंड उसको मैच कराता है। एंड Tracking के टाइम पे कुछ वैसा प्रॉब्लम नहीं आता है, तो इसको ऑन करके हम लोग काम कर सकते हैं। बेसिकली ट्रैक फील्ड्स नहीं होते चाहिए, sub pixel positioning already is on, adapt features on every frame हम लोग ऑन कर सकते हैं uh, ताकि और भी डिटेल ट्रैक हो इसके लिए। uh, यहाँ पे कॉन्फिडेंस इज बिलो 80% है, अगर 80% से uh, कम रिजल्ट आता है Tracking का तो हम लोगों को क्या करना है, कंटिन्यू Tracking करना है या स्टॉप कर देना है या हम लोगों का एक्स्ट्रापोलेट मोशन यूज़ करना है। तो अगर एक्स्ट्रापोलेट मोशन यूज़ करना है ब्लेंड करने के लिए तो कर सकते हैं, अगर स्टॉप कर देना है कि अगर जैसे 80% से नीचे चला जाएगा ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा Tracking, तो अगर वैसे भी करना है हम लोग कर सकते हैं। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे कोई चेंजेस वैसे नहीं करेंगे, कंटिन्यू Tracking में रहेंगे। एंड जस्ट मैंने enhance before match and adapt feature on every frame को जस्ट ऑन किया है एंड यहाँ से हम लोग कर देंगे ओके। जैसे ही हम यहाँ से ओके करेंगे यहाँ पे कोई भी ऐसे चेंजेस नहीं होगा। हम लोगों को करना है अभी ट्रैक, अगेन ट्रैक होगा लेयर पैनल पे ही। तो हम लोग ये सेट करने के बाद we are in first frame. अब हम लोग यहाँ पे ऑन करेंगे this track forward, analyse forward. तो जैसे क्लिक करेंगे तो वी कैन सी कि ये ट्रैक हो रहा है। तो जितना भी हम लोगों का फुटेज का ड्यूरेशन रहेगा zero to two hundred, zero to one fifty, तो उसके अकॉर्डिंग ये ऑटोमेटिकली ट्रैक होगा। तो ये ऑटो ट्रैक कंप्लीट हो चुका है। यू कैन सी, अगर जूम करेंगे तो हम लोग देख पाएंगे इसका एक पाथ जनरेट हुआ है कि कैसे ये ट्रैक को कंप्लीट किया है। अगर इसके अंदर जाएंगे, let's click on arrow, motion tracking. So motion tracking के अंदर ट्रैकर वन, ट्रैकर वन के अंदर ट्रैक पॉइंट वन, तो उसके अंदर अगर देखेंगे तो यहाँ पे कॉन्फिडेंस लेवल है। तो जैसे मैंने पहले डिस्कस किया कि 80% अगर हम लोग वहाँ पे स्टॉप Tracking यूज़ करते थे एंड यहाँ पे अगर 80% से नीचे जाता था तो ऑटोमेटिकली ट्रैक स्टॉप हो जाता था। बट अभी जो मेरा है ये अच्छा Tracking कॉन्फिडेंस लेवल दिया है, 80% से ऊपर ही दिख रहा है each and every frame. Each and every frame पे अगर हल्का सा जाएंगे हम लोग ऐसे करके and you can see confidence level, तो ये हम लोग देख पा रहे हैं कि कितना कॉन्फिडेंस लेवल यहाँ पे आ रहा है। तो ऑलमोस्ट ये ninety seven, ninety eight, ninety nine, hundred, तो ऑलमोस्ट ये अच्छा ट्रैक हो रहा है। अगर 80% से नीचे आ रहा है, आ, हम लोगों को जो कॉन्फिडेंस लेवल सेट था 80%, तब हो सकता है ये Tracking खराब होता है और हम लोग को उस टाइम पे रीट्रैकिंग करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे इजीली इसको कंप्लीट कर चुके हैं। तो जैसे ही ये यहाँ पे कंप्लीट हो गया, आफ्टर that हम लोग क्या करेंगे, आफ्टर that यहाँ पे हम लोगों को कुछ अगर टेक्स्ट लगाना है, अगर हम लोगों को यहाँ पे कुछ इमेज लगाना है तो हम लोग उसको भी लगा सकते हैं। तो सपोज अगर यहाँ पे हम लोगों को कुछ भी टेक्स्ट लगाना है तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग फिर से आएंगे कंपोजिशन में। तो हम लोग कंपोजिशन पे आ जाएंगे एंड यहाँ पे हम लोग लगाएंगे एक सपोज टेक्स्ट। तो टेक्स्ट के लिए हम लोग क्या करेंगे, right click, new and text. तो यहाँ पे हम लोग सपोज टेक्स्ट यूज करते हैं इंडिया एंड इसका कलर हम लोग चेंज करेंगे। तो बिफोर that एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा, एंकर पॉइंट इसका मिडिल पे होना चाहिए। तो एंकर पॉइंट मिडिल के लिए मैं इंडिया को सिलेक्ट करता हूँ, टेक्स्ट लेयर को, and control alt and home button, control alt and home button press करूंगा तो क्या हुआ, ये यहाँ पे आ गया। कैप्स लॉक मेरा ऑन हो चुका है, सो जो इस कैप्स लॉक को मैं ऑफ कर दूंगा। एंकर पॉइंट को मिडिल में करने के लिए control alt and home button होता है। देन हम लोग क्या करेंगे, सपोज uh, ये यहाँ पे आएगा तो नो इशू, इसको कहीं पे भी रख सकते हैं बिकॉज ऑटोमेटिकली ये अटैच हो ही जाएगा। तो सपोज हम लोग यहाँ पे इसको रखते हैं एंड uh, इसका अगर स्केल करना है तो एस प्रेस करेंगे एंड थोड़ा स्केल कर देंगे। uh, पहले क्लास में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर चुका हूँ दिस वीडियो, दिस शॉर्टकट के बारे में। एंड सिलेक्ट करके इसमें अगर कलर चेंज करना है, सपोज आ, हम लोगों को यही कलर लेना है तो यहाँ से पिकर टूल होता है, क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली यही कलर पिक होगा एंड ओके करेंगे। सो डन, इतना तक रखते हैं हम लोग एंड इसको हम लोग अटैच करेंगे अभी इसके साथ। अभी ट्रैक नहीं हुआ है, बेसिकली ट्रैक हो गया है जब टेक्स्ट इसके साथ अटैच नहीं हुआ है। तो उसको अटैच करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो ट्रैकर का इंफॉर्मेशन है, मतलब जिसको हम लोगों ने ट्रैकर इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट किया, वही इंफॉर्मेशन, मतलब जो ये इंफॉर्मेशन है, ये जो टोटल इंफॉर्मेशन दिख रहा है, यही इंफॉर्मेशन को हम लोगों को कॉपी करके इसके अंदर पेस्ट करना पड़ेगा। तब क्या होगा, उससे यही होगा कि ये इसका मूवमेंट जैसे है इसका भी मूवमेंट वैसे ही होगा। तो कैसे करेंगे, उसके लिए हम लोगों को फिर जाना पड़ेगा लेयर में, because composition panel पे ये नहीं होगा। सो, अगर कंपोजिशन पैनल पे जाकर ट्रैकर में जाएंगे तो you can see ये पूरे के पूरे पैनल ही हाइड दिखेगा, बट हम लोग जैसे ही लेयर पैनल पे जाएंगे सो ये जो पूरे पैनल है ये अभी खुल चुका है। तो कभी-कभी ये होता है, यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद भी ये हाइड दिखता है, तो उस टाइम पे क्या करना है, सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ये जो ट्रैक पॉइंट वन है इसको सिलेक्ट कर लेना है एक बार, ताकि ये जो है ये लेयर पैनल पे दिखेगा। नाउ आफ्टर दैट क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शन होता है एडिट टारगेट, मतलब किसको टारगेट करना है, टारगेट उसी चीज़ को करना है जो हम लोगों ने यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हूँ, या अगर हम लोग यहाँ पे कोई भी इमेज को ले रहे हैं तो उसको टारगेट करना है। सो यहाँ पे अला अभी अभी के लिए मैंने इसमें टेक्स्ट लिखा है, तो just edit target and edit target करने के बाद यहाँ पे आएगा किसको टारगेट करना है। सो यहाँ पे एरो बटन मिल जाएगा, जस्ट क्लिक इट एंड जो टेक्स्ट है उसको हम लोगों ने सिलेक्ट करना है एंड यहाँ पे ओके कर देना कि इसको टारगेट करना है। सो जस्ट ओके करेंगे एंड ओके करने के बाद भी ये नहीं होता है तो यहाँ पे करना है अप्लाई। तो जैसे ही अप्लाई क्लिक करेंगे ये एक बार आ, पूछेगा कि apply dimension X and Y के हिसाब से ये आएगा कि क्लिक करेंगे only X only and Y only, तो let it be X and Y only ही रहेगा एंड देन ओके. जैसे ही ओके करेंगे यू कैन सी जिस जगह पे हम लोगों ने ट्रैक किया था प्रॉपरली उसी जगह पे यहाँ पे ये सेट हो चुका है। अगर हम लोग इसको प्ले करेंगे तो यू कैन सी ये प्रॉपरली उसके साथ ही मूव होगा। नाउ अगर हम लोगों को इसको यहाँ से थोड़ा सा रोटेट करना है तो कर सकते हैं, सिलेक्ट करके इसको अगर हम लोग आर प्रेस करेंगे तो रोटेशन होगा, डिपेंड अपॉन सॉरी ये हम लोग फुटेज के ऊपर कर रहा हूँ, सिलेक्ट करके इसको सिलेक्ट करके अगर आर करना है, फुटेज के ऊपर नहीं करना है बिकॉज टेक्स्ट के ऊपर करना है। अगर रोटेशन देना है इसको सपोज ऐसे करके थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ एंड मैच करने के लिए तो लाइक दिस, तो इतना तक अगर लग रहा है कि थोड़ा रोटेशन देना तो रोटेशन दे दिया। नाउ सी ये प्रॉपरली उसी रोटेशन पे काम करेगा। अगर इसको स्केल करना है तो हम लोग स्केल कर सकते हैं, तो अगर स्केल को हम लोग थोड़ा छोटा करेंगे तो छोटा कर सकते हैं। अगर इसको थोड़ा सा ओपेसिटी डाउन करना है तो टी ओपेसिटी होता है, टी का शॉर्टकट, एंड इसको हम लोग थोड़ा सा ओपेसिटी डाउन भी कर सकते हैं, लाइक 50 और 60 तक इसको रखता हूँ। नाउ अगर हम लोग इसको प्ले करेंगे तो ये प्रॉपरली उसी जगह पे अटैच होगा एंड उसी के अकॉर्डिंग ये मूव होगा। अगर हम लोगों को चाहिए कि ये जो टेक्स्ट है इसको यहाँ पे नहीं, इसको थोड़ा सा लेफ्ट, मैं तो इस पॉइंट को ट्रैक किया था, बट बाद में अगर हम लोगों को इसको यहाँ पे लेके आना है तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए हम लोग टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे एंड ए प्रेस करेंगे, ए फॉर एंकर पॉइंट आता है एंड यहाँ से हम लोग इसको मूव कर सकते हैं कि इधर लेफ्ट में, राइट में, डाउन पे, अगर इस जगह पे हम लोगों को चाहिए या हम लोगों को इसको थोड़ा सा आ, ये जगह पे चाहिए तो हम लोग इस जगह पे भी हम लोग इसको इजीली मूव करके कर सकते हैं। उसी ये इजीली यहाँ पे भी मूव हो जाएगा। सो इजीली हम लोग आ, कोई भी ऑब्जेक्ट को, कोई भी हम लोग टेक्स्ट को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो कंट्रोल जेड कर देता हूँ, तो यहाँ पे ऑलरेडी जो पहले था तो वहाँ पे ही ये प्रॉपरली सेट होगा। तो एंकर पॉइंट से हम लोग इसको मूव करके एक जगह से और एक जगह पे भी शिफ्ट कर सकते हैं। पोजीशन हम लोग नहीं करेंगे, पी पोजीशन करके अगर हम लोग इसको मूव कर देंगे तो क्या हो जाएगा ना, ये एनिमेट हो जाएगा। तो ऐसे नहीं करना है हम लोगों का, जो इसका एंकर पॉइंट है ये अगर हम लोग मूव करेंगे तो ये काम इसका हो जाएगा। तो अगर हम लोग इसको अभी प्ले करेंगे तो वी कैन सी ये इजीली यहाँ पे एनिमेशन हो रहा है, मतलब प्रॉपरली ये मैच हो गया है हम लोगों का जो भी ऑब्जेक्ट था उसके साथ। सेम प्रोसेस में अगर हम लोगों को यहाँ पे कोई भी इमेज लगाना है तो वो भी हम लोग लगा सकते हैं, प्रोसेस सेम होगा। एडिट टारगेट में जाके टेक्स्ट के जगह पे इमेज लगाना है, the process will be the same. यही प्रोसेस से आप लोगों को भी करना है one point tracking. I think ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो kindly share my video, subscribe my channel, hit the bell icon so that आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।